कौन है वह खिलाडी जिसे शुभमन गिल की जगह दी गई लेकिन इसने सभी की उम्मीदों पर पानी फेड़ दिया और यहां तक की खाता भी नहीं खोल पाया। दोस्तों, वर्ल्ड कप दो हजार चौबीस हो गया। जिंबाबवे के साथ सीरीज पूरी हो गई। इंडिया श्री लंका सीरीज आ गई लेकिन एक प्लेयर पर डिसकेशन बंद नहीं हुआ। नाम संजू सैमसन। संजू के सलेक्शन को लेकर हर सीरीज में बात होती है। वो टीम में होते हैं लेकिन फाइनल 11 में जगह नहीं बना पाते। जब आते हैं तो रन नहीं बनते। श्री लंका के खिलाफ सीरीज के दूसरे मैच में भी वही हुआ। संजू खाता तक नहीं खोल पाए। दूसरे मैच से पहले इंडियन टीम के ओपनर शुभमन गिल को गले में कुछ दिक्कत थी जिस कारण गिल को बाहर बैठना पड़ा। जगह मिली संजू सैमसन को जिनके बारे में खूब चर्चा होती रहती है। इस बार उन्हें ओपनिंग की जिम्मेदारी मिली लेकिन संजू एक बार फिर फेल हो गए। पहली ही गेंद पर शर्मा ने उन्हें बोल्ड कर दिया। संजू बिना स्कोर बोल्ड को डिस्टरब किये पवेलियन लॉट गए। 162 रन के टारगेट का पीछा करने उतरी इंडियन टीम जब बैटिंग करने आई तो पहले ओवर की तीन गेंदों के बाद बारिश का। लंबे स्टॉप के बाद DLF के हिसाब से इंडियन टीम को आठ ओवर में 78 रन का टारगेट मिला। बारिश से पहले तीन गेंदें यशस्वी जायसवाल ने खेली थी, रन बनाए थे। बारिश के बाद अगली ही गेंद पर जायसवाल ने चौका जड़ दिया। ओवर में रन बने 12, दूसरे ओवर की पहली गेंद पर संजू सैमसन स्ट्राइक पर थे। फैंस को उम्मीद थी कि संजू कुछ कमाल करेंगे लेकिन वो नहो सका। कैरम बॉल पर संजू का पैर तक नहीं हीला। बॉल सीधे स्टंप पर जाकर लगी और चोट संजू के फैंस के सीने में। सोशल मीडिया साइट पर एक यूजर ने लिखा, यह कहते हुए दुख हो रहा है, लेकिन संजू सैमसन का इंटरनेशनल करियर लगभग खत्म हो चुका है। एक और यूजर लिखते हैं, संजू सैमसन की बदकिस्मती यही है, जब भी उन्हें मौके मिलते हैं, वो असफल हो जाते हैं। एक यूजर ने कैप्टन और कोच की बैटिंग के बारे में बोलते हुए लिखा, जब किसी बैटर को कोच और कैप्टन की बैटिंग नहीं होती, तो पूरे कॉन्फिडेंस के साथ खेलना काफी कठिन होता है। संजू सैमसन को अपने फ्यूचर का कोई आइडिया नहीं है। बैटिंग के वक्त उन्हें कुछ समझ नहीं आता। बता दें कि संजू सैमसन जिंबाबवे के खिलाफ सीरीज में तीन मैच खेले थे। सीरीज के तीसरे टेस्ट में संजू ने 12 रन की पारी खेली थी। चौथी टीम इंडिया में संजू की बारी नहीं आई थी। भारतिय टीम ने 10 विकेट से मैच जीत लिया था। पांचवे मैच में संजू ने 45 गेंदों में 58 रन की पारी खेली थी। उनकी इस पारी में चार छक्के और एक चौका शामिल था। इस दोरान उनका स्ट्राइक रेट 128 से भी ज्यादा का था। दूसरा मैच भी भारत ने जीत लिया है और इसके अलावा मैच के जिक्र करें तो बारिश से प्रभावित मैच को टीम इंडिया ने तीन ओवर्स में अपने नाम किया। इसके साथ ही टीम इंडिया ने सीरीज भी अपने नाम कर ली। तीन मैच की सीरीज का एक मैच अभी खेला जाना है। इंडियन ओपनर यश्यस्वी जैसवाल ने दूसरे में 15 गेंदों में 30 रन बनाए। कप्तान सूर्य कुमार यादव ने 12 गेंद में 26 रन बनाए। हार्दिक पांडिया ने 9 गेंदों में 22 रन बनाकर मैच को खत्म कर दिया। रिशब पन्त दो रन पर नौट आउट रहे। इस वीडियो में बस इतना ही।